जैसे जैसे ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस की संख्या बढ़ती जा रही है तो एक अहम मुद्दा हो जाता है सिक्योरिटी का, और स्टॉक मार्केट में DEMAT ACCOUNT की सिक्योरिटी भी उतनी ही ज़रूरी है। नमस्कार दोस्तों, मैं आपका स्वागत करता हूं ancientinvesting के इस यूट्यूब चैनल पर, जहां हम जानेंगे स्टॉक मार्केट के बारे में। पिछले कुछ महीनों में 50 से ज़्यादा demat ACCOUNT HACK हो चुके हैं, इसीलिए DEMAT ACCOUNT की सिक्योरिटी भी बहुत ज़रूरी है। तो इस वीडियो में सबसे पहले हम ये जानेंगे कि DEMAT ACCOUNT किस प्रकार से हैक हो रहे हैं और उसके बाद जानेंगे कि क्या उपाय हैं जिनसे हम DEMAT ACCOUNT को हैक होने से बचा सकते हैं। और हाँ दोस्तों, इस वीडियो का प्रेजेंटेशन उतना अच्छा नहीं होगा, लेकिन इसमें जो नॉलेज दी गई है वो आपके बहुत काम आएगी, तो इसीलिए इस वीडियो को अंत तक देखना। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि DEMAT ACCOUNT HACK किस प्रकार हो रहे हैं। इसमें क्या होता है दोस्तों, जिसके पास भी DEMAT ACCOUNT है उनको एक अननोन नंबर से कॉल आता है, जिसमें उनको केवाईसी अपडेट करने के लिए कहा जाता है और वो उस कस्टमर की सारी डिटेल्स उनको कंफर्म करते हैं, जिससे कि कस्टमर को ये भरोसा हो जाता है कि वो कॉल उनके ब्रोकर की ही तरफ से आया है। उसके बाद वो उन्हें ओटीपी शेयर करने को कहते हैं। वो ओटीपी शेयर करते ही आपके डिवाइस का कंट्रोल उस हैकर के पास चला जाता है और उसके बाद आपके DEMAT ACCOUNT को हैक कर लेता है। वो हो सकता है वो हैकर आपको ओटीपी शेयर करने के लिए ना कहे, लेकिन वो केवाईसी अपडेट करने के बाद आपको लिंक ओपन करने के लिए भी कह सकता है। और जैसे ही आप उसके भेजे गए लिंक को ओपन करते हैं, वैसे ही आपका डिवाइस हैक हो जाता है और हैक होने के बाद पूरा कंट्रोल उस हैकर के हाथ में चला जाता है। कुछ केसेस में ऐसा भी पाया गया है कि जिन लोगों के अकाउंट हैक हुए हैं उन्होंने ना तो कोई ओटीपी शेयर किया था, ना ही किसी लिंक पर क्लिक किया था। ऐसे केसेस में एक चीज़ कॉमन देखने को मिली है और वो कॉमन है रेडिफ मेल, यानी उन लोगों की आईडी रेडिफ मेल पर थी। बात करें रेडिफ मेल की सिक्योरिटी की, तो इसकी सिक्योरिटी जीमेल के कंपैरिजन में थोड़ी सी वीक है, इसीलिए हैकर इसे निशाना बना रहे हैं। तो अब आपको क्या सावधानियां रखनी है जिससे आप अपने अकाउंट को हैक होने से बचा सकते हैं और अपने अकाउंट को सिक्योर रख सकते हैं। सबसे पहली चीज़, अगर आपकी ईमेल आईडी रेडिफ मेल पर है तो उसे तुरंत चेंज कर लीजिए और अपनी ईमेल आईडी जीमेल पर बना लीजिए। इसके बाद जीमेल को भी ज़्यादा सिक्योर बनाने के लिए आपको उसमें टू स्टेप वेरिफिकेशन अनेबल करना होगा। इसके साथ ही अपने DEMAT ACCOUNT का पासवर्ड किसी के साथ शेयर नहीं करना है। इसके अलावा आपने अपना DEMAT ACCOUNT जिस भी डिवाइस पे ओपन किया है, चाहे वो लैपटॉप हो या स्मार्टफोन, आपको वहाँ से हमेशा लॉग आउट करना है, क्योंकि ऐसा पाया गया है कि बहुत सारे लोग जो भी DEMAT ACCOUNT अपने किसी भी डिवाइस पर ओपन करते हैं वो वहाँ से लॉग आउट नहीं करते हैं। तो इन छोटी-छोटी चीज़ों को ध्यान में रखकर आप अपने अकाउंट को सिक्योर रख सकते हैं और हैक होने से बचा सकते हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए। इसी तरह के और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद दोस्तों।